Hello, hello, hello everybody. Welcome to the third series of Current Affairs Roundup. And जो लोग इस चैनल पर आज नए हैं, मैं उनको बता दूं कि मैं आपका होस्ट आपका बहुत स्वागत करता हूं, प्रखर मिश्रा, जो कि नेशनल law यूनिवर्सिटी उड़ीसा से ग्रेजुएट हूं। एंड आज आपके साथ मैं क्या लेकर आया हूं, मैं स्पेशली मई और जून का राउंड अप लेकर आया हूं। ये मई और जून का राउंड अप क्यों इंपॉर्टेंट बन जाता है आपके लिए सबसे ज़्यादा, क्योंकि जो Other Law Entrance Exams हैं उसके जो सबसे इंपॉर्टेंट मंथ्स हो जाते हैं वो यहाँ से स्टार्ट हो जाते हैं। क्योंकि हमने जैन, फेब, मार्च, अप्रैल तक देख लिया था पिछले कुछ लेक्चर्स में, आपने अगर देखा ना हो तो आप इसी चैनल पर जाके पीछे देख सकते हैं, मेरी पूरी सीरीज बनी हुई है current affairs के राउंड अप की। लेकिन अगर आपने वो देख लिया है तो, और अगर आप मेरे साथ नोट्स बना रहे हो आगे के लिए, तो सबसे इंपॉर्टेंट आपका हो जाता है ये पर्टिकुलर लेक्चर, ठीक है। तो अब हम आगे चलते हैं। हम सबसे पहले ये देख लेते हैं कि हमें इस पूरे लेक्चर में क्या-क्या टॉपिक्स कवर करने हैं। ये टॉपिक्स ऑब्वियसली लेटेस्ट तो है नहीं, ये टॉपिक्स थोड़े महीने पहले के हैं, मई और जून लास्ट ईयर का है, दैट इज 2023 का। और वो क्यों इंपॉर्टेंट है, वो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि हम पूरे साल भर का राउंड अप कर रहे हैं एंड स्पेसिफिकली ये चीज़ तो इंपॉर्टेंट है ही। तो अब हम जब आते हैं तो सबसे पहले टॉपिक्स टू बी कवर्ड में हम देखते हैं कि Jallikattu becomes an important topic. नई पार्लियामेंट की बिल्डिंग जो इनॉग्रेट हुई थी हम उसके बारे में बात करेंगे पूरे लेक्चर में। जी सेवन समिट जो हुआ था हम उसके बारे में बात करेंगे। सेंट्रल बैंक ने कुछ एक नई चीज़ निकाली है, हम उसके बारे में बात करेंगे। साइक्लोन मोचा आया था, सेंगोल क्या होती है जो कि अगेन इस टॉपिक से रिलेटेड है, हम उसके बारे में बात करेंगे इस पूरे लेक्चर में। अब आगे चलते हैं, अगर कुछ टॉपिक्स अगर बच गए हैं तो I R D A I के बारे में बात करेंगे। यूनिफॉर्म सिविल कोड की थोड़ी सी बात हुई थी, हम उसके बारे में भी थोड़ा बहुत डिस्कशन करेंगे। अब ये वीडियो जो इम्पोर्टेंट है, इसकी इम्पोर्टेंस कैसे है, क्या है, ये हम अलग-अलग टॉपिक्स जब भी डिस्कस कर रहे हैं उस टाइम पर करते जाएंगे। तो अगर आप मेरे साथ हो एंड स्टार्ट कर रहे हो आज से तैयारी या फिर पहले से भी कर चुके हो, तो सीधे हम अपने टारगेट एग्जाम अपने दिमाग में रखकर इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आगे की पढ़ाई स्टार्ट करते हैं। ओके, सबसे पहली चीज़ है, सुप्रीम कोर्ट ने तमिलनाडु के जो law था विच अलाउड जल्लीकट्टू, उसको अपहोल्ड किया है। एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो होती है सुप्रीम कोर्ट की, विच कंसिस्ट्स ऑफ 5 मेंबर्स, तो अगर 5 मेंबर्स हैं तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बोलते हैं उसको, सुप्रीम कोर्ट की अगर बनती है तो ये चीज़ आपके लिए एक इंपॉर्टेंट हो जाती है कि सुप्रीम कोर्ट में अगर 5 मेंबर्स वाली बेंच बैठी है तो उसको कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बोलते हैं। तो वही बेंच यहाँ पर बैठी थी, उसने ये रूल किया है कि जो अमेंडमेंट 2017 में बनाया गया था by the Tamil Nadu assembly to prevent the cruelty to the animals, animals जो थे उन पे क्रूअल्टी होती थी, किसमें, किस सेंस में, जल्लीकट्टू वाली, अ, जो पूरी प्रथा होती है।
एनिमल की क्रूअल्टी को आ, रोकने के लिए जो पूरा prevention of to cruelty to animal act 1960 बनाया गया था, उसमें ही स्मूथ कंडक्ट ऑफ जल्लीकट्टू को इंश्योर करने के लिए बोला गया था। ये चीज़ तमिलनाडु गवर्नमेंट की जो असेंबली है उन्होंने बोला था। सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला कि आप इस पे जो भी रेगुलेशंस लगा रहे हो, जितनी भी चीज़ें आपने करी है, सब कुछ सही है, क्योंकि ये मामला ऑब्वियसली सुप्रीम कोर्ट में गया था। अब बैकग्राउंड क्या है कि लैंडमार्क जजमेंट जो था, ये पूरे जजमेंट का नाम है। अब इसका नाम आप पढ़ सकते हो, आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। उसने क्या करा था, जल्लीकट्टू पर बैन लगा दिया था 2014 में। तो ये इंपॉर्टेंट बात हो जाती है कि किस साल में जल्लीकट्टू पर बैन लगा, एक क्वेश्चन आपका ये बन गया, ठीक है। सबसे पहला जो आंसर उसका हो जाएगा दैट इज 2014। कौन सा जजमेंट था वो, वो अगला बन गया। क्वेश्चन नंबर वन ये बन गया, क्वेश्चन नंबर टू बन गया कि अगला जजमेंट का नाम हो जाएगा एक इंपॉर्टेंट फैक्टर अगर आपका क्वेश्चन इस पे से बनना है जल्लीकट्टू के ऊपर से। अब 2017 में क्या हुआ, एक पब्लिक डिमांड हुई सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट्स के थ्रू, उन्होंने इंटरवीन करा, सुप्रीम कोर्ट पर यह मामला पहुंचा। तो अगला क्वेश्चन क्या बन गया कि सुप्रीम कोर्ट पे मामला कब पहुंचा, वो हो गया 2017 में, ठीक है। तो तीन क्वेश्चन तो यहीं पर हमने एक स्लाइड के अंदर देख लिए हैं कि ये ये बन सकते हैं इसमें से। उसके बाद क्या हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ये जो एंथ्रोपोसेंट्रिक मामला है, इस सेंस में आप प्रोटेक्ट कर सकते हो इंटरेस्ट ऑर्गेनाइजर्स का भी, पार्टिसिपेंट्स का भी, बिना एनिमल को हार्म करे हुए। तो ऑल टुगेदर जल्लीकट्टू की अगर बात आ रही है तो उसमें ये इकोसेंट्रिक मामला आप जो law लेकर आ रहे हो सारा का सारा, जितने भी आपने रेगुलेशंस लगाए हैं वो सही है, ठीक है। पूरी तरीके से बैन मत करो, बट दोनों तरफ के लोगों को अगर आप फेवर कर सकते हो, दोनों तरफ की एक अगर एक विन विन सिचुएशन हम कोई मिडिल में निकाल सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट का यही कहना है, ठीक है। इतना हो गया। जल्लीकट्टू क्या है, इसका ये दूसरा नाम है, ऑब्वियसली तमिल नेम है। ये bull taming sports traditional played जो कि तमिलनाडु में प्ले हो रहा है as a part of the traditional, और पोंगल की जब हार्वेस्ट होती है तब स्पेसिफिकली ये फेस्टिवल मनाई जाती है। एक और क्वेश्चन अब ये बन जाता है कि इसका तमिल नेम क्या है, दूसरी चीज़ कौन से स्टेट में बनता है, तीसरी चीज़ कौन सी फेस्टिवल होती है तब जल्लीकट्टू बनता है। तो आज के लेक्चर में ये और एक नई चीज़ मैं लेकर आया हूं कि मैं आपको उसी की उसी पीपीटी में बता दूंगा कि क्या-क्या क्वेश्चन यहाँ से निकल कर आ सकते हैं। जो मटेरियल जो पूरा एक मैटर में लेकर आया हूं उस पीपीटी में, मैं उसमें से आपको कम से कम ये तो बता ही सकता हूं कि क्या क्वेश्चन कैसा बन सकता है। ओके, अगले हम स्लाइड पर चलते हैं। तो ये पूरी टाइमलाइन दी हुई है कि 2006 में क्या हुआ, फिर उसके बाद 2009 में क्या हुआ। तो आपने देखा कि एक पूरी टाइमलाइन जब आप पढ़ लोगे इस पूरी पीपीटी को, ये सारे नोट्स आपको आपके ऐप पर मिल जाएंगे, पीडब्ल्यू के ऐप पर, जो olets wallah batch है हमारा। कोई फीस तो है नहीं उसकी, आप सीधे ऐप डाउनलोड करो, उसमें एनरोल करो।
साइन अप करना है अपनी मेल आईडी से एंड उसमें सारे के सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे आप जब law wallah के सेक्शन में जाओगे। तो वहाँ पर जब आपको नोट्स मिलेंगे उसमें आपको दिखेगा कि मंथली पीपी मंथली हमने current affairs की मैगजीन दी हुई है, उसमें पूरी की पूरी टाइमलाइन आपको वहाँ पर मिल जाएगी। टाइमलाइन नंबर वन क्या हुआ, फिर टू क्या हुआ, फिर थ्री क्या हुआ, ये सारी चीज़ें। इस टाइमलाइन को दो बार रीड करना है अच्छा, जब मैगजीन आपके पास आ जाए, और उसके बाद आप आगे बढ़ सकते हो। पूरी टाइमलाइन अगेन सेम चीज़ है, जब पूरी 2023 तक की इसमें टाइमलाइन दी हुई है। तो अब कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का एग्जैक्ट वर्डिक्ट क्या था वो हमने देख लिया कि हमने पहली वाली स्लाइड में देख लिया कि उन्होंने अपहोल्ड करा है पूरा का पूरा law डिक्लेयर कर दिए कॉन्स्टिट्यूशनल कि जो भी लॉज बने हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनल है एंड वो आर्टिकल 21। अब आपका अगला क्वेश्चन ये बन जाता है कि कौन से वाले आर्टिकल की वायलेशन हो रही थी यहाँ पर, आर्टिकल 21 की वायलेशन हो रही थी अलेजेडली, ठीक है, जो कोर्ट में मामला गया था। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये भी बोला कि भाई साहब कोई वायलेशन नहीं है। एक और आर्टिकल लगा विच वाज आर्टिकल 14, उन्होंने बोला भाई साहब इसका भी कोई वायलेशन नहीं है, ठीक है, सिंपली यही चीज़ ऑब्जर्व हुई थी। आर्गुमेंट सपोर्टिंग जल्लीकट्टू, ये सारी की सारी जो है थ्योरेटिकल चीज़ें हैं, यही चीज़ आपको सारी की सारी मैगजीन में मिल जाएंगी। एंड ये वाला टॉपिक यहाँ पर एंड होता है। आगे चलते हैं हम, अगला इंपॉर्टेंट हमारा टॉपिक बन जाता है वो है नई पार्लियामेंट की बिल्डिंग। पार्लियामेंट की नई बिल्डिंग इनॉग्रेट हुई by the prime minister. Parliament of India में क्या-क्या होता है, कौन-कौन बैठता है? सबसे पहले तो राज्यसभा होती है, दूसरी लोकसभा होती है, तीसरे वहाँ पर प्रेसिडेंट बैठते हैं, ठीक है। अब न्यू फीचर क्या है पार्लियामेंट की नई बिल्डिंग के? ये इसका पूरा बिल्डअप एरिया पैंसठ सौ पैंसठ हजार स्क्वायर मीटर में, 65,000 स्क्वायर मीटर में इसका पूरा एरिया बना हुआ है। एक ट्रायंगुलर शेप की ये बिल्डिंग बनी हुई है, आपने देखा होगा। पूरे स्पेस का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन के लिए इसको बनाया गया। लोकसभा में based on Indian national bird peacock एक करंट सीटिंग कैपेसिटी जो है उसकी 888 कर दी गई है। एक क्वेश्चन बन गया ये कि भाई साहब सीटिंग कैपेसिटी क्या है, सीटिंग कैपेसिटी के ऊपर बन गया एक क्वेश्चन। दूसरा बन गया कि एरिया क्या है, फिर उसके बाद जो टोटल अकोमोडेट कर सकता है वो कितने हैं, वो तीसरा क्वेश्चन बन गया आपका। फिर राज्यसभा में 348 सीट्स हो गई, ये चौथा क्वेश्चन बन गया आपका। उसके बाद ये सारा थीम पूछ लेगा, लोकसभा किस पे है, लोकसभा है पीकॉक पे, राज्यसभा है लोटस पे, लोटस एंड पीकॉक। ये दो थीम्स आपको बस याद रखने हैं कि इन दो थीम्स पर ही वो आधारित है, ठीक है। आगे चलते हैं।
अगला हो गया constitutional hall, the state of the art constitutional hall एक नई एडिशन है। पहले वाली पार्लियामेंट की बिल्डिंग में ऐसा कोई हॉल नहीं हुआ करता था। ये बिल्कुल हार्ट ऑफ द डेमोक्रेसी बताता है सिटीजन्स को, सब कुछ एक कॉन्स्टिट्यूशनल हॉल पे बन गया क्वेश्चन अपना। कौन सा पहले कौन सा था, चार क्वेश्चन अपने बन चुके थे, ये बन गया अपना पांचवा क्वेश्चन कि कॉन्स्टिट्यूशनल हॉल ये क्या चीज़ है, ठीक, ये क्या कोई एक नया एडिशन है, तो ये हो गया उसके ऊपर। अब फोकस ऑन एनर्जी एफिशिएंसी, एक न्यू कॉम्प्लेक्स है जिसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट का शोकेस किया गया है, कोर्टयार्ड जिसमें बैनियन ट्री है, तो ये बन गया छठवां क्वेश्चन के कौन सा एक स्पेशल पेड़ है जो कि आपको नई पार्लियामेंट बिल्डिंग के अंदर मिलेगा, ठीक। नई बिल्डिंग जो है वो कौन से प्रोजेक्ट के अंदर आती है, वो आती है सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के अंदर। तो ये हो गया अपना सेवेंथ क्वेश्चन। सात क्वेश्चन अगली पिछली और ये वाली दो स्लाइड्स मिलाकर मैंने आपको बता दिए जो कि आने के चांसेस बन जाते हैं आपके अच्छे खासे। 23 पूरा हिस्ट्री और ये सारा इन सब पे हम एक बार नजर मार लेते हैं क्या है कैसा है, ठीक है। 1921 में foundation stone Duke of Connaught ने रखा, तो आपका एक क्वेश्चन ये बन जाता है आठवां क्वेश्चन कि फाउंडेशन स्टोन कौन से ईयर में रखा गया। फिर पार्लियामेंट को इनॉग्रेट किया किसने, लॉर्ड इरविन ने। तो हम 1927 का एक क्वेश्चन ये बन जाता है कि किसने इनॉग्रेट किया था, कब इनॉग्रेट किया था, ठीक है, तो ये हो गया। एंड एट्थ क्वेश्चन बन गया था अपना ये कि फाउंडेशन स्टोन कब रखा गया, फिर ये बनकर कब तैयार, तैयार हुआ, छः साल में बनी थी पुरानी वाली पार्लियामेंट की बिल्डिंग, तो ईयर पूछ लेगा। फिर दसवां पूछ लेगा किसने इनॉग्रेट किया, सबसे पहली सिटिंग कब हुई, उसका बन जाएगा इलेवेंथ क्वेश्चन। फिर उसके बाद पूरा मिडनाइट सेशन में किसने पावर ट्रांसफर करी 1947 में, वो बन जाएगा तीसरा, अ, ट्वेल्थ क्वेश्चन। फर्स्ट सिटिंग दोनों हाउसेस की कब हुई, 1952 में हुई, तो वो बन जाएगा आपका थर्टींथ क्वेश्चन। उसके बाद सारी की सारी जो इन्फॉर्मेटिव चीज़ें हैं, बस इसके बाद आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है। न्यू बिल्डिंग जो है इसका फाउंडेशन स्टोन कब रखा गया, वो था 2020 में, दिसंबर ऑफ 2020। तो ये बन गया आपका फोर्टीन्थ क्वेश्चन। किसने रखा, नरेंद्र मोदी ने रखा, बन गया फिफ्टींथ क्वेश्चन। ये सारी चीजें जो हो जाती हैं आपकी, ये आपके बना देते हैं इस पूरे टॉपिक पे से 15 क्वेश्चन। और आगे देखते हैं और कुछ बन सकता है कि नहीं। ये जो चीजें हैं इसमें क्या अलग है, सब चीजें क्यों जरूरत पड़ी, सारा ऑब्सोल्यूट कम्युनिकेशन ये वो ये वो, बेसिकली नीड की बात करिए कि सिटिंग स्पेस जो था वो बहुत नैरो था, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर जो था वो काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रेस में रहते थे लोग उसमें, उसके बाद कम्युनिकेशन जो था ऑब्सोलीट था, एक्स वाई जेड चीज़ें।
इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं पड़ता क्लैट के एस्पेक्ट से या फिर दूसरे एग्जाम्स के एस्पेक्ट से, सिर्फ आपके समझने बताने रिटेंशन के लिए करा गया है ऑल टुगेदर। सेफ्टी कंसर्न्स थे उसमें, क्योंकि आपको पता है एक बार उस पर अटैक भी हो चुका था पुरानी वाली पार्लियामेंट बिल्डिंग पे। इनएडिक्वेट वर्क स्पेस थी जो कि एम्प्लॉयज़ को भी नहीं दे पा रहे थे कुछ स्पेस ज़्यादा खास, तो इसीलिए ये सारी चीज़ें। अब सिग्निफिकेंस क्या है ये वो सारा आप एक्स्ट्रा पढ़ सकते हो। सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट क्या है? एक जॉइंट सेक्रेटेरिएट, सेंट्रल सेक्रेटेरिएट, पूरा राजपथ रिवैम्प, नया प्राइम मिनिस्टर्स रेसिडेंस, नया प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस, ये सारी चीज़ें और वाइस प्रेसिडेंट का एनक्लेव, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि यहाँ से बन जाएगा आपका सोलहवां क्वेश्चन, सिक्सटीन्थ क्वेश्चन कि भाई साहब अगर मैं एक ऑप्शन दे दूं कि सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट में क्या-क्या चीज़ें आती हैं, तो आपके पास चार ऑप्शन आ गए, उसमें कोई एक ऐसी चीज़ डाल दी, मान लो कि प्रेसिडेंट का रेसिडेंस, प्रेसिडेंट का रेसिडेंस हो गया। अब मान लो मैं बोलता हूं कि एक ऑप्शन हो गया आपका ये और बाकी इसमें मैंने चार तीन ऑप्शन ये डाल दिए। आपको चूज करना है कि which one of these is not part of the Central Vista project. आपने जैसे ही ये चूज करा आपका आंसर सही हो गया, आप बन गए टॉपर। ये चीज इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब जी सेवन समिट की बात कर लेते हैं। जी सेवन क्या है? कंटेक्स्ट, प्राइम मिनिस्टर ने अटेंड करी फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन नंबर वन। हमने देखा पहले तो एक बार पीछे चल लेते हैं कि टोटल सिक्सटीन क्वेश्चंस बन गए, सोलह क्वेश्चंस हमने बैठे-बैठे बना लिए दस से पंद्रह मिनट के अंदर। पंद्रह मिनट तो ज़्यादा बोल दिए मैंने, दस मिनट में बना लिए हमने सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट और पार्लियामेंट की नई बिल्डिंग से। आप अगर ऐसे पढ़ोगे, अपने आप को क्वेश्चन कर करके पढ़ोगे तो और अच्छी बात है, क्योंकि इससे आप ना सिर्फ थ्योरी पढ़ रहे हो, आपको ये पता लग रहा है कि भाई जो एक लाइन मैंने पढ़ी क्या उससे कोई भी क्वेश्चन बन सकता है। इसीलिए तो जब भी आप किसी स्टडी कर रहे हो किसी भी सब्जेक्ट की, आप स्पेसिफिकली अगर मैं current affairs या जीके की बात करूं तो उसमें क्या खास हो जाता है, क्या चीज़ अलग हो जाती है। उसमें ये होता है कि भाई जब भी मैं पढ़ रहा होता हूँ ना तो information is too much at once. जब इतनी सारी इन्फॉर्मेशन होती है तो मुझे ऐसे खुद के क्वेश्चंस बना बना के चलने चाहिए। अगर मैं कोई थ्योरी पढ़ रहा हूँ, मैं द हिंदू में जाके कोई एडिटोरियल पढ़ रहा हूँ, मैं इंडियन एक्सप्रेस में जाके कोई एडिटोरियल पढ़ रहा हूँ, कुछ भी पढ़ रहा हूँ, तो जब भी आपको वो इन्फॉर्मेशन मिलेगी वहाँ से तो आपको उस पर देखना है कि इस वाली लाइन, एक एक लाइन पर क्या क्या क्वेश्चन बन सकता है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो हमने सोलह क्वेश्चंस तो इसके बना दिए। जी सेवन समिट पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर वन इज कौन से नंबर का समिट था ये, क्वेश्चन नंबर टू इज कहाँ पर हुआ था ये। तो ये चीज़।
अब इसका बैकग्राउंड क्या है? 1970s में काफ़ी सारे चैलेंज हो रहे थे डेवलप कंट्रीज, जैसे कि निक्सन शॉक और फर्स्ट ऑयल क्राइसिस। ये दो एग्जाम्पल दिए हुए हैं कि क्या-क्या क्राइसिस थे उस टाइम पर, ठीक है, दो एग्जाम्पल। अब ये सारी कंट्रीज ने क्या करा कि अपने आप को एक इकोनॉमी के लेवल पर और एनर्जी, ट्रेड और इस सब के कोऑर्डिनेशन के लेवल पर इन लोगों ने ऑर्गेनाइज करना चालू करा। तो अगर आपसे कोई पूछेगा कि क्राइसिस कब हो रही थी तो आपका आंसर होना चाहिए 1970s। अगर आपसे कोई पूछेगा निक्सन शॉक, ये बन जाएगा आपका, ये हो गया था सेकंड क्वेश्चन, ये बन जाएगा आपका थर्ड क्वेश्चन, और ऑयल क्राइसिस की भी अगर कोई बात कर दे तो बन जाएगा फोर्थ क्वेश्चन। एंड, uh, किस दौरान हो रहा था, तो अगर 1980s, 1990s ऐसा कुछ ऑप्शन आ गया तो फिफ्थ क्वेश्चन बन जाएगा कि किस दौरान हो रहा था, 1970s के दौरान हो रहा था, ये चीज, ठीक है। अब आपको वो एक चीज ये भी पूछ सकता है, आपको उसने पैराग्राफ दे दिया, उसमें वो पूछ रहा है कि भाई, आ, किस चीज के कोलैबोरेशन के लिए बनता है, ठीक है। एक क्वेश्चन ऐसा गया, मान लो पूरा का पूरा जी सेवन पे पैराग्राफ है, इस न्यूज से वो रिलेटेड ही नहीं है, वो फोर्टी नाइन्थ हो गया, फिफ्टी हो गया, जितना भी जो भी है, कहीं भी कुछ भी जी सेवन की कभी भी सबमिट हुई होगी या फिर हिस्टोरिकल स्टैटिक जीके का पैसेज उठा के अगर उसने दे दिया है, तो जब आप उसको पढ़ोगे तो उसमें वो क्या करेगा, उसमें वो बोलेगा कि भाई इसकी कोऑर्डिनेशन किस लिए है, ऑयल के लिए है, ट्रेड के लिए है, इकोनॉमी के लिए है, क्या है, कैसा है। तो आपको बस ये याद रखना है कि एग्जैक्टली क्यों ये लोग यूनाइट हुए थे, ठीक। तो ये बन जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स। छह क्वेश्चंस हमने एक पेज से बना लिए। अगला, तब का जो फ्रेंच, फ्रांस का प्रेसिडेंट था, उन्होंने सबसे पहली समिट कब हेल्ड करवाई, 1975 में। तो क्वेश्चन क्या बन जाता है, सेवेंथ क्वेश्चन के फ्रांस का प्रेसिडेंट कौन था, कौन, एट्थ क्वेश्चन क्या बन जाता है, कौन से देश का प्रेसिडेंट था, नाइन्थ क्वेश्चन क्या बन जाता है कि किस ईयर में वो पहली वाली कॉन्फ्रेंस हुई थी और उस टाइम पे किसने होस्ट करी थी। तो अगेन वो क्योंकि फ्रांस का प्रेसिडेंट था तो उन्होंने बोला चलो भाई यहीं आ जाओ, तो टेंथ क्वेश्चन ये बन जाता है। और पहले ये ग्रुप ऑफ सिक्स था तो इसको बोला जाता था जी सिक्स, बाद में ये बना जी सेवन, जी सेवन। हर साल होते हैं, इसकी प्रेसिडेंसी रिवॉल्व होती रहती है, ठीक। हाइलाइट्स क्या थे फोर्टी नाइन्थ जी सेवन समिट के, जी सेवन में क्या हुआ, इन्होंने सारा का सारा पूरा अपना यूनिलैटरल अटेम्प्ट किया कि स्टेटस को जैसी भी चीज़ें रहे उसको ऐसा ही रहना चाहिए, दुनिया में कोई भी चीज़ ख़राब हो रही हो, कितने भी लोगों की कितनी भी लड़ाई हो रही हो, हमारे बिजनेस और ट्रेड पर कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ना चाहिए, ऑल टुगेदर यही। न्यूक्लियर पे पूरा इनका फोकस था। उसके बाद टैक्टिकल पॉवर्टी और क्लाइमेट चेंज के लिए टैक्टिकल मूव्स इन्होंने लिए, ये सारी चीज़ें। तो तीन तो पॉइंट यहाँ हो गए।
इससे कोई खास क्वेश्चन बन नहीं रहा है। पेरिस एग्रीमेंट से कमिटमेंट के बारे में उन्होंने बताया कि ये सारा का सारा है, तो इससे भी कोई खास क्वेश्चन बन नहीं रहा है। आप इसको बस अपने पढ़ने के लिए समझ सकते हो और पढ़ सकते हो। अब ग्लोबल एमिशंस जो है वो अपनी पीक पर पहुंच जाएंगे 2025 में। इनका कहना यह है कि अब इनको क्या करना है कि एलिमिनेट करना है जो भी इनएफिशिएंट फॉसिल फ्यूल है। मतलब इनएफिशिएंट का क्या मतलब है, ऐसे फॉसिल फ्यूल्स, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, fossil fuels that do fossil fuels that do more harm than good, ठीक है, ये चीज़। तो यहाँ पे नेट जीरो करना है उनको पूरा स्टेटस 2050 तक। ओके, तो हम जी सेवन पे थे। जी सेवन पे हमने देखा कि क्या कैसी चीज़ें हैं, किस लेवल पर है। प्राइम मिनिस्टर ने, जो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने 10 पॉइंट का कॉल टू एक्शन दिया जी सेवन समिट में, ठीक है। तो ग्लोबल फूड सिक्योरिटी के ऊपर उन्होंने स्पेसिफिकली बोला। तो हमारा एक क्वेश्चन ये बन जाता है कि ग्लोबल फूड सिक्योरिटी के ऊपर बोला गया है प्रधानमंत्री मोदी ने। तो क्वेश्चन नंबर कितने पे थे हम? हम थे क्वेश्चन नंबर नाइन, टेन पे। टेन हो चुका था हमारा, हम आ रहे हैं इलेवेंथ। ग्यारहवां नंबर का क्वेश्चन बन जाता है कि प्रधानमंत्री मोदी, प्राइम मिनिस्टर मोदी ने किस चीज के ऊपर स्पेसिफिकली वो 10 पॉइंट का क्वेश्चन बोला, वो पॉइंट्स बोले, वो था global food security. Very easy to remember, खाना खाना खाना। उन्होंने बोला कि फूड वेस्टेज को कम करना पड़ेगा, फर्टिलाइजर ग्रोथ को, सप्लाई चेन को बढ़ाना पड़ेगा, फर्टिलाइजर जो है उसका कोई आपको कोई ऑल्टरनेटिव मोड देखना पड़ेगा यार, मतलब ऐसा तो है नहीं कि आप बिल्कुल ऐसा जहरीला खाना खाते रहोगे ये सब, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, तो एक बार इसको प्रॉपर अच्छे से रीड कर लो एंड उसके बाद वी कैन गो अहेड, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई, सबको समझ में आ गया। आगे चलते हैं। जी सेवन में से आपको पूरा का पूरा यही पॉइंट्स चल रहे हैं अभी मोदी जी के, तो ये सारे आपको अगेन मिल जाएंगे। जी सेवन ग्रुप जो है वो एक इनफॉर्मल ग्रुप है, सबसे पहली चीज़ तो हमको यही चीज़ याद रखनी है। उसका पहला समिट कब हुआ था हम सब कुछ सब कुछ पढ़ चुके हैं। इसके मेंबर्स कौन-कौन हैं? Canada, France, Germany, Italy, Japan, USA, यूएसए एंड यूके। तो कितने हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ये सारी चीज़ें। रशिया की मेंबरशिप सस्पेंड हो गई थी 2014 में, ये हमको अच्छे से याद रखना है। जब इन्होंने किसको अनेक्स किया तो ये बन जाएगा बारहवां क्वेश्चन, ये बन जाएगा तेरहवां क्वेश्चन कि कब हुआ रशिया सस्पेंड। फोर्टीन्थ क्वेश्चन बन जाएगा कि कौन सा देश हुआ सस्पेंड। तो ये चौदह क्वेश्चंस हमारे यहाँ से बन चुके हैं जी सेवन समिट पर। जी सेवन ग्रुप सारा का सारा ये वो वो पूरे मोस्ट कंट्रीज, ये परसेंटेजेस वगैरह आपको याद रखने की कोई खास ज़रूरत नहीं, ठीक है। जी सेवन समिट कैसे प्रिपेयर होते हैं? कोई फॉर्मल कैरेक्टर नहीं, कोई सेक्रेटेरिएट नहीं है, कोई प्रेसिडेंसी जो उसकी होती है वो तो रोटेट होती रहती है हर साल के, भाई इस बार तू करवा ले, इस बार मैं करवा लूँ, ऐसा करके करके पूरा जी सेवन समिट पूरा हो जाता है, ठीक। लिमिटेशंस क्या है कि इंटरनल डिसअग्रीमेंट्स अगर किसी में हुए, ठीक है, जैसे रशिया का हुआ था, जैसे जो भी हुआ था, तो आप अगर कुछ भी इंटरनल आपकी डिसएग्रीमेंट होती है आप वहीं डिस्कस करो। जैसे अगर आप फॉर्मली कोई एक्शन ले लोगे आप सीधे बाहर हो जाओगे। एक्सक्लूसिव ग्रुप जो है वो है चाइना और इंडिया का, ये दो मोस्ट पॉपुलर कंट्रीज हैं इन द वर्ल्ड जो कि not a part of the grouping है, ठीक है, ये अलग से आते हैं साथ में, तो ये ग्रुप का पार्ट नहीं बनते एक तरीके से, ठीक है। तो आगे चलते हैं, आगे हम देखते हैं कि अगला टॉपिक क्या है। अगला टॉपिक है अपना सेंट्रल बैंक ने अपनी एक डिजिटल करेंसी निकाली है। उस डिजिटल करेंसी को सेंट्रल बैंक क्या बोल रहा है? CBDCs, C B D C, which means central bank digital currency. ये चीज़ एक पूरा सब्सटैंटिव चेंज लाने का पेमेंट मेथड्स में इनका पूरा एम है, ठीक। डेप्यूटी गवर्नर ऑफ आरबीआई ने अनवील किया फोर्थ एडिशन। अब पहला क्वेश्चन बन गया कि उसको बोलते क्या है, दूसरा क्वेश्चन बन जाता है कौन सा एडिशन, किसने अनवील किया, वो भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर बार गवर्नर करता है, इस बार डेप्यूटी गवर्नर ने किया है, ठीक। एक सारा पूरा टेक्नोलॉजी सारा सब कुछ ये वो वो, उसके बाद दूसरा इन्होंने विशेष से अपना किया है कोलैबोरेशन। तो फोर्थ क्वेश्चन बन जाता है bank for international settlements BIS innovation hub. तो ये पूरा बन जाता है कि ये ऑर्गेनाइज किसने किया था, आरबीआई और इन्होंने। अब ये ऑर्गेनाइजेशन क्या है, कैसा है, आप इसके बारे में अच्छे से डिटेल में पढ़ सकते हो। व्हाट इज सीबीडीसी, ये एक करेंसी है, सब कुछ है। चार क्वेश्चन हमने यहाँ पर बना लिए थे पहले वाली स्लाइड में। एक न्यू वेरिएंट है सेंट्रल बैंक की मनी जो फिजिकल कैश है उसको सेटल करने का, ठीक। अब इश्यूड बाय सेंट्रल बैंक हमने देखा कि हम एक इसको पूरे उसके हिसाब से समझते हैं, सेट और सबसेट। अगर आप बैंक के नोट्स हैं तो वो तो सेंट्रल बैंक इशू करता है, तो वो तो हमको पता है। जो डिपॉजिट ई मनी है वो डिजिटल मनी होती है, तो आप दोनों चीज़ को क्या कर सकते हो, बैंक में डिपॉजिट कर सकते हो। इसी के बीच का क्या है, इसी के बीच का है सीबीडीसी। ना ये फिजिकल नोट है, ना ये कोई यूपीआई से भेजा हुआ पैसा या फिर कुछ है, तो ये उसके बीच की चीज़ है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है समझने के लिए। फीचर क्या क्या है, एक सोवरेन करेंसी है। सोवरेन मतलब होता है dependent, fancy word of sovereign, जो कि कौन इशू करता है, सेंट्रल बैंक इशू करता है उसकी मॉनेटरी पॉलिसी के अलाइनमेंट में। ये कन्वर्टेबल होता है, कोई भी बैंक मनी आप किसी भी तरीके का कैश वगैरह ले सकते हो उसके बदले में। मतलब आपको अगर आपके पास वन थाउजेंड सी बी डी है, वन थाउजेंड सी बी डी है, आप कल को जाके पाँच सौ के दो नोट ले सकते हो, one thousand rupees, rupees one thousand आप बैंक से जाकर ले सकते हो, ठीक है। कोई भी उसमें वैल्यू कन्वर्जन वगैरह ऐसा कुछ नहीं, ठीक। अगला, potential demand for CBD is highly uncertain. हमको नहीं पता कि क्या डिमांड हो सकती है, कैसा हो सकता है भाई साहब, लेकिन जो फाइनेंशियल क्राइसिस है उसमें फास्टर बैंक, बैंक को तेज काम करने के लिए सपोर्ट कर सकते हैं कौन, सीबीडीसी, क्योंकि भाई जितना कम फिजिकल कैश उतना कम आपका बैंक ज़्यादा काम करेगा, उतनी मशीन आपको कम काउंट करनी, क्योंकि ऑब्वियसली सब कुछ ऑनलाइन चल रहा है, ठीक। ये चीज़। लीगल इम्प्लीकेशंस क्या है कि टिपिकली इनैक्ट किया है प्री डिजिटल एज में और उसका एक लीगल फ्रेमवर्क चाहिए जिसमें आप क्लैरिफिकेशन दोगे सारा का सारा। ये चीज़ आपको बस एक रीडिंग लगानी है, पूरा ये जो दिख रहा है यहाँ से लेके यहाँ तक का काम, सिर्फ एक रीडिंग लगानी है, कोई खास इसमें अपन को वो नहीं करना है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सिर्फ ये रीडिंग्स जो है इसकी बस वो इंपॉर्टेंट है, कोई इसमें फैक्चुअल चीज़ कोई ऐसी नहीं बन रही जिससे मैं क्वेश्चन बना के आपको दिखा पाऊँ। तो जब मैं नहीं बता पा रहा तो ऑब्वियसली उधर भी इतना कोई खास होगा नहीं। इसके प्राइवेसी डेटा प्रोटेक्शन कंसिडरेशन क्या है, ये वो वो सारा हमने चार क्वेश्चन बना लिए थे, वो चार ही मेरे को सही लग रहा है। साइक्लोन मोका कहाँ आया? म्यांमार में, क्वेश्चन नंबर वन, ठीक। क्या नाम है इसका? मोका, क्वेश्चन नंबर टू। ये नाम किसने प्रपोज किया? Question number three very important, वो किया यमन ने। साइक्लोन्स जो होते हैं वो टिपिकली ओरिजिनेट करते हैं और इंटेंसिफाई होते हैं ओवर वार्म ट्रॉपिकल ओशंस। जिन ओशंस में थोड़ी गर्मी होती है, अभी भी साइक्लोन वहाँ नहीं आएगा जहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड होगी। इंग्लैंड के आसपास कभी साइक्लोन नहीं आता, वो वहीं आता है जहाँ ओशंस के ऊपर गर्मी बहुत ज़्यादा होती है।
ये जो पूरा लो प्रेशर सिस्टम बनता है उससे ही वार्म वाटर बनता है, ठीक। ये क्या होता है, एक हाई स्पीड विंड होती है पूरी, जिससे पूरा लो प्रेशर बनता है और उससे क्लॉकवाइज वो घूम घूम के घूम घूम के एक तूफान बना देता है। तो ये थी साइंस बिहाइंड साइक्लोन। सारी कंडीशंस क्या है ये पूरी आप देख सकते हो कि लार्ज सरफेस एरिया होना चाहिए विथ हायर देन 27 डिग्री, जहाँ भी टेम्परेचर इससे ज़्यादा होगा वहाँ पर साइक्लोन बनेगा, ठीक है। अगर मोर या फिर लेस, अगर टेम्परेचर लेस होता है तो नो साइक्लोन, और अगर टेम्परेचर मोर होता है यस। अगर टेम्परेचर 27 डिग्री से ज़्यादा होगा साइक्लोन बनेगा, नहीं ज़्यादा होगा तो नहीं बनेगा। वेरी सिंपल, वेरी इजी। आगे साइक्लोन्स जो है वो जनरली एक कर्वेचर के फॉर्म में होते हैं और वो ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होते हैं, ठीक। जो महीने होते हैं साइक्लोन्स के वो जनरली अक्टूबर या नवंबर होता है या फिर मई या जून में दिखते हैं अपन को, ठीक, क्योंकि अभी अपन मई जून का पढ़ रहे हैं तो इसलिए मई जून में ही हमको ज़्यादातर साइक्लोन मिलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू नहीं है तो फोर होगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर अपना बन गया कि किन महीनों में साइक्लोन होते हैं। अब अगर मैं तुमको एक ऑप्शन बना दूं, मार्च, अप्रैल, मई, जुलाई, तुमको बताना है किस महीने में साइक्लोन होगा, ठीक। बता दोगे मई, ऐसा क्वेश्चन एक बन जाता है, ठीक है। साइक्लोन्स क्यों बोला जाता है? अब साइक्लोन्स जो है, जो भी चीज़ इंडियन ओशन में बनेगी उसको बोलेंगे साइक्लोन, जो भी चीज़ अटलांटिक ओशन में बनेगी उसको बोलेंगे हरिकेन, जो भी वेस्टर्न पैसिफिक रीजन में बनेगी उसको बोलेंगे टाइफून्स, जो भी साउथ चाइना सी में बनेगा उसको भी बोलेंगे टाइफून्स, और जो भी ऑस्ट्रेलिया के आसपास बनता है उसको बोलते हैं विली विली। ये बन गया बहुत ज़्यादा चालाकी से पूछे जाने वाला क्वेश्चन, विच बिकम्स कि मैच द फॉलोइंग, कौन से ओशन से क्या बोला जाता है। इंडियन ओशन में बनेगा उसको साइक्लोन बोलेंगे, यूएस के आसपास बनेगा उसको हरिकेन बोलेंगे, टाइफून कहाँ बोलेंगे, साउथ चाइना सी और वेस्टर्न पैसिफिक रीजन में बनता है तो उसको टाइफून बोलेंगे। और अगर आपके ऑस्ट्रेलिया के आसपास, वेस्ट ऑस्ट्रेलिया के आसपास बनता है तो उसको हम बोलेंगे क्या, उसको हम बोलेंगे विली विलीज। ये चीज।
मैकेनिज्म क्या होता है पूरा मैंने आपको अभी पहले बता ही दिया कि वो सारे रीजन में वो जैसे ही एरिया बढ़ता है उसका टेम्परेचर बढ़ता है, और जो जहाँ से विंड सर्कुलेट करनी चालू होती है, जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पार्ट होता है उसको बोलते हैं आई। ये बन गया सिक्स्थ क्वेश्चन कि साइक्लोन के सेंटर को क्या बोला जाता है। Eye is the region with calm but subsiding air. Cyclone की आई होती है वो सबसे ज़्यादा काम होती है, ये चीज़ हमको यहाँ से दिख रही है। उसके बाद यहाँ पर कुछ बहुत खास इंपॉर्टेंट नहीं है, ये सारा साइक्लोन का आप डायग्राम देख सकते हो। एक बार इसको पॉज कर लो वीडियो को, अच्छे से देखो कि डायग्राम में क्या दिया हुआ है। ये पूरा आउटफ्लो निकलेगा, ये जो आउटफ्लो होता है इसकी वजह से डिस्ट्रक्शन होता है। आउटफ्लो, ये पूरे आउटफ्लो की वजह से डिस्ट्रक्शन है। जो विंड है वो यहाँ से चीज़ें खींचती है, इधर से चीज़ें अंदर आती हैं और इधर से चीज़ें बाहर निकलती हैं, और ये क्लॉकवाइज सारा घूमता रहता है, एंटी क्लॉकवाइज भी घूम सकता है, क्लॉकवाइज भी। तो ये पूरा मैकेनिज्म बन जाता है एक साइक्लोन का। अब इंडियन मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट क्या कैसे कैरेक्टराइज करता है, ये पूरा का पूरा ये है। हमको सिर्फ एक चीज़ पे ध्यान देना है कि इंडिया का कौन सा डिपार्टमेंट इन्वॉल्व होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, मीटियोरोलॉजी, मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट, ठीक, ये चीज़। चार स्टेजेस की वार्निंग इशू होती है। एक होता है वार्निंग स्टेज जिसमें प्री साइक्लोन वॉच होता है, एक होता है इशू टाइम जिसमें 72 आवर्स पहले बताया जाता है, और एक होता है अर्ली वार्निंग, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको बताया जाता है। अब साइक्लोन की नेमिंग कैसे होती है, तो जो अलग-अलग देश हैं वो सब अपने अपने हिसाब से साइक्लोन की नेमिंग करते हैं। ये प्रोसेस हमको कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है जानने के लिए, बहुत खास इस पे से क्वेश्चन बन नहीं सकता, ठीक है। तो हम इस स्लाइड को आगे लेके चलते हैं। जो ये ग्रुप बना था इन्होंने सन 2000 में, क्वेश्चन नंबर 8 यहाँ से आ जाता है कि ये जो साइक्लोन नेमिंग का ग्रुप बना था वो कब बना था, वो 2000 में बना था, और उस ग्रुप का नाम क्या है, डब्ल्यू एम ओ या फिर एस्कैप। तो एक चीज़ ये हो गई, दैट इज नाइन्थ क्वेश्चन के एस्कैप क्या होता है, वो ये होता है, तो हमने वहाँ से ये उठा लिया। अब उसके बाद उसमें कौन से कौन से देश हैं एक बार वो पढ़ लेते हैं। उसमें बांग्लादेश है जो कि नाम दे सकता है, इंडिया है जो कि नाम दे सकता है, मालदीव है, म्यांमार है, ओमान है, पाकिस्तान है, श्रीलंका है और थाईलैंड है। तो ये सारी चीज़ें हम देख रहे हैं कि ये सारे जो देश हैं, all these countries are a part of this particular group and they are responsible for naming that particular group. 169 cyclones के नाम आज तक रिलीज हो चुके हैं। तो क्वेश्चन नंबर 10 हमने वहाँ देख लिया था, आ, नाइन हो चुका था, टेन ये ये कौन सी कौन सी कंट्रीज इसमें ग्रुप में पार्ट है। अब अगर मुझे सीधे पूछना है तो मैं पूछ लूंगा रैंडम कंट्रीज के नाम डाल के कि इसमें से ये बताओ कि कौन सी कंट्री साइक्लोन का नाम दे सकती है। मुझे इसी क्वेश्चन को टफ बनाना है तो मैं इन सब का नाम देकर एक रैंडम कंट्री बीच में डालूंगा, बोलूंगा कौन सी कंट्री नहीं है उसका पार्ट। तो एक दसवां क्वेश्चन बन सकता है, एक ग्यारहवां तरीके का क्वेश्चन बन सकता है, तो इलेवन होगा यहाँ पर। उसके बाद टोटल आज तक कितने साइक्लोन्स की नेम रिलीज हुए हैं, ये बन गया आपका बारहवां क्वेश्चन। ये 169 साइक्लोन्स के नेम रिलीज हुए हैं। कौन करता है? आईएमडी। तो ये बन गया आपका थर्टींथ क्वेश्चन। तेरह क्वेश्चन यहाँ पर बन चुके हैं, ठीक। Thirteen suggestions from thirteen each country, ये बन गया आपका फोर्टीन। तो ये सारी चीजें जो है ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने बता दिए साइक्लोन मोका से। साइक्लोन को नेम करना क्यों इंपॉर्टेंट है? तो क्योंकि उससे आप भाई सीधी सीधी बात है कि आइडेंटिफाई कर सकते हो उस साइक्लोन को, ठीक है, उसके बारे में लोगों को बता सकते हो। और तेरह नाम जो इंडिया ने सजेस्ट करे हैं वो क्या थे? इंडिया ने आज तक कितने नाम सजेस्ट करे हैं? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन बन जाता है। इंडिया ने तेरह नाम सजेस्ट करे हैं। साइक्लोन गति, तेज, मुरासु, आग, व्योम, झार और प्रोबाहो, नीर, प्रभंजन, गुरही, हम्बुड, जलादि और वेगा। ये सारे तेरह नाम आपको रीड करके जाने हैं, याद रखने का कोई खास कुछ बोल नहीं रहा है। लेकिन यहाँ से जैसा मैंने बताया एक सोलहवां तरीके का क्वेश्चन बन सकता है, which of this is a part of the cyclone, जो कि इंडिया ने नाम दिया है। सेवनटीन्थ नंबर का क्वेश्चन बन सकता है, which of this is not a part of the cyclone. तो ऐसे सत्रह क्वेश्चंस बन गए। Some of the names picked by India were suggested by general public, कोई ज़्यादा खास नहीं। अब हमने समझ लिया कैसे साइक्लोन की नेमिंग होती है, सब कुछ होता है, ठीक है। यहाँ पर हमने सत्रह क्वेश्चन निकाल लिए हाईएस्ट एवर साइक्लोन मोका से, ठीक। सेंगोल की बात हो रही है, सेंगोल क्या है? पार्लियामेंट बिल्डिंग में प्रधानमंत्री ने एस्टैब्लिश किया ये पर्टिकुलर स्ट्रक्चर। ये क्या चीज़ है एक बार इसको देख लेते हैं पूरा अच्छे से। ये कहाँ से डिराइव करता है? ये तमिल वर्ड है। क्वेश्चन नंबर वन, सेंगोल जो वर्ड है वो कहाँ से आया? वो तमिल वर्ड है। वो क-, किस वर्ड से निकाला गया है? सेकंड क्वेश्चन, सेम्मई से निकाला गया है। उस वर्ड का मीनिंग क्या होता है? तो मतलब होता है राइटियसनेस, मतलब सिद्धांतवादी और सीधा, एकदम सही, सच्चा। ये अब ब्रिटिश इंडिया ने सबसे पहला सेंगोल किसको दिया था? जवाहरलाल नेहरू को। क्वेश्चन नंबर फोर। उससे क्या है, क्या चीज रिप्रेजेंट करी थी उन्होंने? Transfer of power. Question number five बन गया यहाँ से। फिर उसके बाद।
जब भी पावर हैंड ओवर होती थी वो तब यूज़ किया जाता था। तो किस डायनेस्टी से यूज़ किया जा रहा है वो? चोला डायनेस्टी से। तो ये बन गया क्वेश्चन नंबर सिक्स। इसीलिए पूरा जो सब कुछ बन जाता है यहाँ पर, जो फाइव फीट की पूरी उसकी लेंथ होती है, ये बन गया क्वेश्चन नंबर सेवन। एक क्वेश्चन यहाँ से बन गया। फिर उसमें नंदी बुल सबसे ऊपर होता है, कौन सा बुल सबसे ऊपर होता है? नंदी बुल सबसे ऊपर होता है। तो आठवां बन गया नंदी बुल का क्वेश्चन। ये सारी चीज़ें ऐसे पता लग रही हैं, जिससे क्या सिंबलाइज होता है क्वेश्चन नंबर नाइन, वो बन गया जस्टिस। ठीक, ये यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में हम अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे एंड ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, इसलिए मैं इसको अगले लेक्चर में भी लेके जा रहा हूँ। एंड ये वीडियो हम यहाँ पर ख़त्म करते हैं। आपकी जिम्मेदारी है कि आप पूरा ट्यून रहें इस वीडियो में एंड आगे भी आप अगली सीरीज़ के इंतज़ार में अगले हफ्ते में आपसे मिलूंगा। यूनिफॉर्म सिविल कोड बहुत डिटेल से डिस्कस करूंगा along with the current affairs of July and August. So thank you so much for watching this video and stay tuned.